आज मैं आपको बताने वाला हूँ UP के टॉप गॉवर्मेंट इंजिनियरिंग कॉलेजेस यही मेंस के स्कोर को एक्सेप्ट करते हैं और वियसली मैं आपको कुछ गॉवर्मेंट कॉलेजेस के नाम बताने वाला हूँ मैं NIT अलावाद और आपका ट्रपल आईटी अलावाद हो गया यह कॉलेजेस के नाम नहीं बताऊंगा चुकि यह तो अवियस हैं सबको पता होते हैं मैं उन कॉलेजेस के नाम बताऊंगा जिन से आप अग्यात है जिनकी जानकारी आपको नहीं है पहले बात करेंगे HBTU कानपूर के बारे में अगर मैं HBTU कानपूर की बात करूँ तो उसकी अगर मैं कटफ की बात करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं उसकी जो कटफ चाती है वो 18,000 के अबाउट EWS के लिए 16,000 के अबाउट General के लिए CSC क्लोज हो जाती है और obviously 40,000 के अंदर आपके Carpet Technology जो है वो यहाँ पे क्लोज हो जाती है जो कि इसकी लास्ट ब्रांच है obviously और EWS के लिए वही चीज 40 से 50 पे खिसक जाती है और OBC के लिए वही चीज 50 से 60 पे चली जाती है और यहाँ पे आपको एक लाग तक SC और ST के लिए ब्रांचेज मिल सकते हैं obviously अगर इसकी प्लेस्मेंट के मैं बात करता हूँ तो इसका जो हाइस्ट पैकेज हो 60 लाक परेनम है और इसकी अगर मैं Average Package के बात करता हूँ तो जैसा की आप यहाँ पे देख सकते हैं obviously इसका Average Package जो है 7.5 लाक परेनम है Next College की बात करेंगे DEI आगरा दयालबाग Educational Institute आगरा के बारे में बात करेंगे और यह College जो है यह basically आपके J.E.Mains के percentile को एक cut-off जैसे J.E.Advance आपका एक cut-off clear करके इतने बच्चों को उठाता है फिर उनका exam लेता है उसी तरीके से यह DEI आगरा क्या करता है कुछ बच्चों को उठाके उनका interview लेके उनको अपने college में admission देता है तो basically अगर मैं बात करो जेनरल के लिए वो 90 percentile J.E.Advance के लिए जो cut-off होती है obviously Aprox DEI आगरा के लिए interview round के लिए भी cut-off same ही होती है अगर मैं बात करता हूँ इसके average package की तो इसकी जो average package है वो लगवग 4.5 lakh per annum है आप यहाँ पे देख सकते हैं अगर मैं तीसरे college की बात करता हूँ तो तीसरा जो अपना college आजाता है DEI आगरा के बाद वो आजाता है KNIT सुल्तानपूर यह J.E.Mains इस साल से accept करना start करेगा and obviously it is very good college 5 lakh per annum का average package है cut-off वगेड़ा भी नहीं है मेरे पास because यह इस साल से J.E.Mains को accept करेगा and obviously next college के बारे मैं बात कर लेते हैं J.K. Institute of Applied Physics and Technology जो की एक GFTI है अगर मैं इसकी बात करूँ 34,000 के अंदर यह CSE का close हो जाता है general EWS के लिए 5,000 के category rank पे और OBC के लिए 11,000 के category rank पे CSE close हो रही होती है और अगर मैं वही बात करूँगी यह college कहां पे close हो जाती है तो इसके पास only 2 branches CSE इसलिए 40,000 पे इसकी ECE भी बंद हो जाती है and obviously OBC EWS के लिए OBC के लिए 16,000 तक यह close हो जाती है इसकी अगर मैं average package के बात करूँँ तो 5,000,000 per annum इसकी average package है next college के अगर मैं बात करता हूँ तो वह जाता है अपना CIPET Lucknow Central Institute of Plastic Engineering and Technology Lucknow के बारे मैं बात कर लेते हैं इसका जो highest package है 6,000,000 per annum इसको उतना जदा consider नहीं किया जाता है because plastic engineering and technology का जो field है वो इतना बड़ा नहीं है and obviously इसलिए college थोड़ा सा जो है लो माना जाता है but obviously आपके पास ये एक option हो सकता है next time बात करूँगा IICT भदोही के बारे में Indian Institute of Carpet Technology के बारे में Indian Institute of Carpet Technology के बारे में बात करेंगे इसकी जो cut-off होती है 6,000 जनरल के लिए और अगर मैं OBC के लिए बात करूँ तो 19,000 category rank पे आपको मिल रही होगी ये college IICT भदोही इसके अगर मैं highest package के बात करूँ तो 36,000,000 per annum इसके highest package गई थी and obviously average package 6,000,000 per annum के अपरोक्स गई थी मैंने यहाँ पर जितने भी colleges आपको बताई हैं यह जो colleges मैंने आपको बताए हैं यह सारे के सारे colleges जो हैं वो आपको जही मेंस से मिलते हैं UP के state government colleges state government के अंदर आते हैं and these are very best colleges इनमें अगर आपको मिल जाता है admission तो NIT से बिलकुल भी यह पीछे आगे नहीं होने वाला है मैं सारे states के आपको वीडियो लाके देने वाला हूँ और जितने भी colleges यहाँ पर आपको दिख रहे हैं ऐसा ही बहुत सारे best colleges आपको हरे state के मिलेंगे चैनल को subscribe कर लेना वीडियो को like कर देना और अपने दोस्तों के साथ भी share कर देना ताकि उन्हें भी एक अच्छा college मिले अच्छा future मिले थैंक्स वोचिंग देना वीडियो